शेशनाग और वासुकी दोनों ही नाग माता कद्रू के पुत्र हैं। मान्यता नुसार शेशनाग सभी नागों में गेश्ट हैं और इनके एक हजार फन हैं। ये भगवान विश्णु के परम भक्त हैं और उनके साथ बैकुंठ में निवास करते हैं। इनका लक्ष्मन और पलराम के रूप में धर्ती पर अवतरण हुआ है। शेश नागों में सबसे शक्तिशाली हैं और क्रोधी स्वभाव के हैं। संपूर्ण नागजाती समेत इनकी माता भी इनसे भयभीत रहती थी। चल कपट करने वाली माता के विरुध इन्होंने सब कुछ त्याग दिया और भगवान विश्णु की शरण में चले गए। दूसरी और वासुकी शेश नाग के बाद नागों के दूसरे गेश्ट ब्राता हैं। ये सौ फनवाले नाग हैं और अपने गेश्ट ब्राता शेश नाग से भी अधिक विशैले हैं। समस्त संसार में इन्ही का विश सबसे घातक है। शेश नाग के जाने के बाद इन्हें नाग राज बनाया गया और इन्होंने युगों तक नागों पर राज किया। कुछ समय बाद वासुकी भगवान शिव की तपस्या में लीन हो गए। इनके कठोर तपसे प्रसन्न होकर भगवान शिव ने इन्हें अपने गले में धातक है।